नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. कांग्रेस पार्टी को एक नया हथियार मिला है, एक नया मुद्दा मिला है जिसको लेकर वो बड़ी आक्रामक है। और मुद्दा क्या मिला है? ट्विटर के पूर्व सीईओ जैक डोरसी का एक इंटरव्यू। डोरसी ने इस इंटरव्यू में कहा है कि भारत सरकार ने जब वो सीईओ थे, किसान आंदोलन के समय कई ऐसे पत्रकारों के और दूसरे लोगों के ट्विटर हैंडल को बंद करने या उस पर अंकुश लगाने के लिए कहा था, जो हमने मानने से मना कर दिया और धमकी दी गई थी। और हमारे कई कर्मचारियों के यहाँ रेड हुई, गिरफ्तारी हुई और हमको धमकी दी गई थी कि हम भारत में ट्विटर पर प्रतिबंध लगा देंगे। अब ये देखिए, पूरा झूठ का पुलिंदा है। सवाल यह है कि जैक डोरसी को यह बताना चाहिए कि उनके किस कर्मचारी के यहाँ रेड हुई। एक भी कर्मचारी के यहाँ नहीं। कौन सा कर्मचारी जेल गया? एक भी कर्मचारी जेल नहीं गया। सवाल यह है कि जैक डोरसी ये झूठ क्यों बोल रहे हैं? कपिल सिब्बल ने, कांग्रेस के कई नेताओं ने सवाल उठाया है कि उनको झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है। जो आदमी झूठ बोलने का आदी हो उसको ज़रूरत के हिसाब से झूठ नहीं बोलता है, वो एक रणनीति के हिसाब से झूठ बोलता है। वो इसलिए झूठ बोलता है कि इससे उसका एजेंडा चलता है। ट्विटर का सीईओ रहते हुए ये आदमी प्लेकार्ड लेकर, ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की के खिलाफ प्लेकार्ड लेकर फोटो खिंचवा चुका है। ये खुद अपने पहले इंटरव्यू में मान चुका है, जब ट्विटर का सीईओ था तब, कि उसका जो पूरा स्टाफ है वो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम को सपोर्ट करता है। यानी सीधा सा मतलब था कि भारत में जो नेशनलिस्ट ताकतें हैं उनका विरोध करता है। किसान आंदोलन के समय सरकार ने किन हैंडल्स के खिलाफ शिकायत की? जहां झूठ फैलाया जा रहा था, झूठी बातें, भ्रामक बातें, दुष्प्रचार किया जा रहा था, उसको रोकने के लिए कहा, उसको भी मना कर दिया। और उसके बाद ये, ये कहता है कि भारत में डेमोक्रेसी है, ये मजाक उड़ाने के लिए कि नरेंद्र मोदी के राज में भारत में जनतंत्र नहीं है। अब जरा सा इस जैक डोरसी के बारे में जान लीजिए थोड़ा और। जैक डोरसी के समय जो वकील थी ट्विटर की, उन्होंने माना है कि ट्विटर ने भारत के चुनावों में हस्तक्षेप किया और अमेरिका के चुनावों में ट्रंप के खिलाफ जो अभियान चलाया ट्विटर ने, वो सबको मालूम है। अमेरिका के सिटिंग प्रेसिडेंट का अकाउंट बंद कर दिया।
कैपिटल हिल पर जब हमला हुआ, जब घेराव हुआ और उसके अलावा कनाडा में जब ट्रकर्स की हड़ताल हुई तो हज़ारों अकाउंट ट्विटर ने बंद किए। लेकिन भारत में दुष्प्रचार करने वाले, अफवाह फैलाने वालों वाले अकाउंट्स के खिलाफ कुछ भी करने को तैयार नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो सरकार के खिलाफ था। ट्विटर की समस्या क्या है कि ट्विटर और ऐसे प्लेटफॉर्म जो है वो अपने को किसी भी सवरेन या सार्वभौम सरकार से ऊपर समझने लगे। उनको लगता है कि इस देश का एजेंडा हम तय करेंगे, इस देश को उस रास्ते पर चलना चाहिए जिस रास्ते पर हम चलाना चाहते हैं। ये ट्विटर करना चाहता था जैक डोरोसी के समय, जो मोदी सरकार ने नहीं होने दिया, जिसकी वजह से आलोचना। सवाल ये है कि इतने समय बाद क्यों? जब सीईओ थे तब नहीं बोले, एक बात चलिए समझ में आती है, लेकिन जब सीईओ के पद से हट गए उसके बाद क्यों नहीं बोले? टाइमिंग पर ध्यान दीजिए। लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं, पाँच राज्यों के चुनाव होने वाले हैं, ऐसे समय में किसका एजेंडा चलाया जा रहा है? ट्विटर के जो नए मालिक हैं elonmusk, उन्होंने अदालत में, अमेरिका की अदालत में खड़े होकर कहा कि जैक डोरोसी के समय ट्विटर ने कि भारत सरकार की बात नहीं मानी, भारत के खिलाफ अदालत में गए, जिससे ट्विटर का जो तीसरा सबसे बड़ा बाजार है उसको संकट में डाल दिया। और इसी जैक डोरसी के समय ट्विटर ने अदालत में आकर, हमारे देश की अदालत में आकर कहा कि इस देश के कानून हम पर लागू नहीं होते। वो समस्या क्या थी ट्विटर और भारत सरकार में? भारत सरकार कह रही थी कि जो देश के कानून है, जो संविधान है, उसके मुताबिक चलना पड़ेगा। संविधान ने आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 के तहत जो मौलिक अधिकार दिए हैं लोगों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के, व्यक्ति की स्वतंत्रता के, उनको मानना पड़ेगा। ट्विटर उनको मानने से इनकार कर रहा था। उसका कहना है कि हम पर यह कानून नहीं लागू होना चाहिए। किसी देश में अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो उस देश के कानून से ऊपर कैसे हो जाएंगे? और कौन सी सरकार ऐसी है जो ये बात मान सकती है कि कोई बिजनेसमैन, कोई कोई कंपनी, कोई सोशल मीडिया कंपनी हो, प्लेटफॉर्म हो या कोई भी हो, वो आकर कहे कि हम इस देश के कानून से ऊपर हैं, इस देश का कानून मानेंगे ही नहीं। elonmusk के आने के बाद जब उन्होंने ट्विटर को खरीद लिया, उसके बाद बहुत सी बातें सामने आई, अंदर की बातें सामने आई। ट्विटर फाइल्स के नाम से ये बहुत से खुलासे हुए। उसमें कहा गया कि ट्विटर दरअसल अमेरिका की जो दो खुफिया एजेंसियां हैं, सीआईए और एफबीआई, उनके बैकरूम की तरह काम कर रहा था। ये वही ट्विटर है जैक डोरसी के समय का, जिसने अमेरिका के राष्ट्रपति के चुनावों के समय, जब डोनाल्ड ट्रंप दूसरे कार्यकाल के लिए चुनाव लड़ रहे थे और उनके सामने थे जो बाइडन, जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन के भ्रष्टाचार के आरोपों की खबर को दबा दिया। ये सब करने वाला जैक डोरोसी भारत की डेमोक्रेसी पर सवाल उठा रहा है। लेकिन जैक डोरोसी तो विदेशी है।
उसका इंटरेस्ट हो सकता है भारत के खिलाफ, भारत सरकार के खिलाफ, भारतीयों के खिलाफ, भारत में मजबूत सरकार के खिलाफ, भारतीय राष्ट्रवाद के खिलाफ। सवाल यह है, कांग्रेस पार्टी उसका समर्थन क्यों कर रही है? कांग्रेस क्यों उसके समर्थन में बोल रही है? जैसे ही उसका इंटरव्यू आया, कांग्रेस के लोग एकदम से हमलावर हो गए, टूट पड़े। उनको लगा कि जैसे उनको जो है मुंहमांगी मुराद मिल गई हो जैसे। मेरा सवाल एक ही है, कांग्रेस को हमेशा विदेशी मदद की ज़रूरत क्यों होती है? अपना एजेंडा, अपना नैरेटिव सेट करने के लिए उससे विदेशी तत्वों की मदद की ज़रूरत, उनके स्टैम्प की ज़रूरत क्यों पड़ती है? उनसे सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? भारत में डेमोक्रेसी कैसी है, कितनी सशक्त है, कितनी कमज़ोर है, ये अगर भारत के लोगों से नहीं सुनना है, भारत सरकार से नहीं सुनना है, अमेरिकी सरकार से सुन लीजिए, दूसरी, दूसरे देशों की सरकारों से सुन लीजिए, उनकी भी नहीं मानना चाहते, तो सवाल यह है कि जैक डोरोसी कौन है जिसकी बात को आप अंतिम सत्य की तरह स्वीकार कर रहे हैं? जैक डोरोसी ने जो भारत सरकार के खिलाफ, जो भारत के खिलाफ किया, किसी और देश में होता तो शायद अब तक जेल में होता, उसके खिलाफ मुकदमा चलना चाहिए था। वो भारत के इंटरेस्ट के खिलाफ, भारतीय हितों के खिलाफ काम कर रहा था, भारत की डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचाने के लिए काम कर रहा था, और ऐसे व्यक्ति का कांग्रेस पार्टी समर्थन कर रही है। दरअसल कांग्रेस विदेशी टूल किट की एक बहुत बड़ी समर्थक बन गई है। उसे हर समय इंतज़ार रहता है कि कोई विदेशी टूल किट जो है एक्टिवेट की जाएगी और हम समर्थन करेंगे। उसको लगता है कि इससे उसका इस देश में वोट बढ़ जाएगा। यहाँ समर्थन नहीं मिल रहा है तो बाहर से समर्थन लो। कपिल सिब्बल जैसे लोग जो अब कांग्रेस में नहीं हैं, लेकिन वो कांग्रेसी ही हैं, कांग्रेस के लिए ही बोलते हैं, जब भी मुंह खोलते हैं कांग्रेस के पक्ष में बोलते हैं, वो सबसे बड़े पैरोकार बन गए हैं जैक डोरसी के। आखिर ऐसी क्या खूबी है, ऐसी क्या खास बात है जैक डोरसी में जिसकी वजह से कपिल सिब्बल उसका ऐसा समर्थन कर रहे हैं, उसको मान रहे हैं कि वो दरअसल डेमोक्रेसी का रखवाला है, रक्षक है, उसकी उसकी वजह से भारत में डेमोक्रेसी बच गई, वरना ख़त्म हो जाती। ये वही कपिल सिब्बल है जो यूपीए सरकार में कानून मंत्री भी थे, आईटी मिनिस्टर भी थे, संचार मंत्री भी रहे। ये वही कपिल सिब्बल हैं जिन जिनके मंत्री रहते हुए आईटी एक्ट आया, यूपीए सरकार लेकर आई, जिसमें एक सेक्शन था 66 ए, उसमें कहा गया था कि सरकार की आलोचना करने वाले किसी भी व्यक्ति को जेल में डाला जा सकता है। ये कानून बनाया था कांग्रेस पार्टी की सरकार ने। वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और वो डेमोक्रेसी की बात कर रही है, उसकी दुहाई दे रही है। और कांग्रेसियों को एक बात, अगर सब बातें भूल जाएं, एक बात याद रखनी चाहिए कि डेमोक्रेसी और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में बोलने का उनको कोई नैतिक अधिकार नहीं है।
इमरजेंसी को याद कर लीजिए। और उससे पहले जो कांग्रेस पार्टी में सबसे बड़ा डेमोक्रेट माना जाता है जवाहरलाल नेहरू, उनको याद कर लीजिए। उनके समय में मजरूह सुल्तानपुरी, हिंदी फिल्मों के बड़े मशहूर गीतकार, उन्होंने एक कविता में लिख दिया था जवाहरलाल नेहरू के लिए हिटलर का चमचा। सिर्फ इतना लिखने पर उनको एक साल जेल में रखा गया, एक साल, सिर्फ इतना लिखने के लिए। वो लोग कहते हैं कि नरेंद्र मोदी आलोचना बर्दाश्त नहीं करते, ये सरकार अपनी आलोचना को स्वीकार करने को तैयार नहीं है, आलोचना करने वालों को कुचल देना चाहती है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को ख़त्म कर देना चाहती है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पर जो है हमला कर रही है ये सरकार लगातार। आईटी एक्ट के सेक्शन 66 ए को supreme court ने हटाया। supreme court के आदेश के बाद उस एक्ट पर अमल होना, उस एक्ट के तहत मुकदमे दायर होना बंद हुए। ये ट्रैक रिकॉर्ड है कांग्रेस पार्टी का अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर। और इमरजेंसी में जो कुछ हुआ वो बताने की ज़रूरत नहीं है, किस तरह से प्रेस का गला घोटा गया, किस तरह से लोगों को जेल में ठूसा गया, वो सब कुछ जो हुआ, किस तरह से संविधान को कुचल दिया गया, वो सब फिर से याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है कि आप सब लोगों को याद होगा और हमेशा याद रखना चाहिए कि क्या हुआ था देश के साथ, किन लोगों ने किया था, किन परिस्थितियों में किया था, अपने किस फ़ायदे के लिए किया था, ये बातें ज़रूर याद रखनी चाहिए। लेकिन फिर सवाल वही है कि आखिरकार कांग्रेस इतनी असहाय, इतनी कमज़ोर अपने को क्यों महसूस कर रही है कि वो विदेशी मदद पर निर्भर है। कभी rahul gandhi जाते हैं लंदन, कभी अमेरिका। लंदन जाकर कहते हैं कि डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई है, मदद कीजिए, क्यों आप लोग मूक दर्शक बने हुए हैं। अमेरिका जाकर इससे मिलती जुलती बात बोलते हैं। कभी मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान जाकर कहते हैं कि हमारी मदद कीजिए सत्ता में वापसी की बीजेपी को हटाने में। तो ये विदेशी टूल किट पर आधारित पार्टी क्यों हो गई है कांग्रेस पार्टी? इस पर कांग्रेस पार्टी को आत्ममंथन चिंतन करना चाहिए कि क्यों बार-बार ऐसे तत्वों की कही हुई बात को कांग्रेस जो है वो एक तरह से अंतिम सत्य मानकर चलती है। जैक डोरसी की दरअसल निंदा होनी चाहिए, सर्वसम्मति से निंदा होनी चाहिए। उसने इस देश की डेमोक्रेसी को, इस देश के संविधान को, इस देश के कानून को मानने से मना किया, डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचाने की हर संभव कोशिश की, इस देश का नैरेटिव बदलने की कोशिश की जिसका उसको कोई अधिकार नहीं था। उसने लगातार लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम को बढ़ावा दिया, भारत विरोधी तत्वों को बढ़ावा दिया, भारत विरोधी शक्तियों को ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस दिया और जो नेशनलिस्ट फोर्सेस थी उनको दबाने का पूरा प्रयास किया।
तो अगर आज हमारे देश में डेमोक्रेसी है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है पूरी, तो वो जैक डोरसी जैसे लोगों के बावजूद है, उसके राज में चल रहे ट्विटर के बावजूद है, कांग्रेस पार्टी के उसके समर्थन के बावजूद है, कांग्रेस पार्टी ने जो इमरजेंसी में किया और उसके बाद किया उसके बावजूद है। तो इस देश की डेमोक्रेसी इस देश के लोगों के कारण जीवित है, इस देश के मतदाता के कारण जीवित है, इस देश के लोगों के राजनीतिक विवेक के कारण जीवित है। ये गलतफहमी किसी को नहीं होनी चाहिए कि इस देश की डेमोक्रेसी को ख़त्म कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। कांग्रेस पार्टी को ये बात समझ में नहीं आ रही है कि ऐसे तत्वों का समर्थन करने से उसको सिर्फ और सिर्फ नुकसान हो सकता है, कोई फ़ायदा नहीं हो सकता। जब जब आप देश विरोधी ताकतों के समर्थन में खड़े नजर आएंगे, ऐसे तत्वों के साथ खड़े नजर आएंगे, भारत का मतदाता, भारत का आम नागरिक आपके साथ खड़े होने को तैयार नहीं होगा। ये बात कांग्रेस पार्टी की जितनी जल्दी समझ में आ जाए उतना अच्छा है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।